वेलकम टू अनलिमिटेड एजुकेशन दोस्तों मैं हूँ अभी जीत कुमार में बात करने जा रहा हूँ आप लोगों का एंजिनियरिंग ड्रॉइंग के बारे में और यह जो लेक्चर है आप लोगों का यह टेस्ट कह सकते हो यह हिंदी मेडियम स्टूडेंट के लिए है तो अगर आप लोगों को हिंदी समझ में आता है तो ही आप लोग देखना ठीक है इसमें हम लोग बात करने जा रहे है 70 mcq question के बारे में और यह 70 का 70 question अगर आप लोग लगा लेते हो तो आप लोग भरोसा करो आप लोगों का ड्रॉइंग इंस्ट्रूमेंट जो यह चेप करके और उस तरह से आप लोग लगाते चले जाना एक टेस्ट लगाओगे और आपका चप्टर कम्प्लीट तो चलो स्टार्ट करते हैं आप लोग क्या करना अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तब तो कर ही लेना और आप लोग को डेस्क्रिप्शन में फेस्बुक पेज का लिंक मिलेगा आप लोग वहाँ पे उस पेज को जा करके जोईन करके फॉलो करो या लाइक करो जो करना करो क्योंकि इस टेस्ट का मैं वहाँ पे आप लोगों को आंसर दूंगा फेस्बुक पे ठीक है और जिसका साथ से ज्यादा नमबर आ जाएगा आप लोग सम प्रेंटिंग वगरा नहीं करेगा अराम से इमांदारी से जो है सो अपना कोश्चन देखोगे और आप लोग आंसर टिक आउट करोगे मैं आपको टाइम दूंगा उतना ही टाइम में आप लोगों को करना है तो चलो स्टार्ट करते हैं टेस्ट देखो टेस्ट है आपका यहां से स्टार्ट करते हैं एक से देखो सबसे पहला कुश्चन है आपका कि ड्रॉइंग बोर्ड के लिए कितने बैटन्स होते हैं यह आपका कुश्चन है मैं आज ज्यादा एक्स्प्लेंड नहीं करूंगा आपको बस सॉल्व करना है चलो इस कुश्चन का टाइम आपका खतम होता है हम लोग का कुश्चन हमार टू है वह भाग जो टी स्क्वाइर से सम्बंधित नहीं है आपका ओप्शन है वर्किंग एज ब्लेड स्टॉक और एबोनी कुश्चन नमर थिरी है आपका कि ड्रॉइंग की एक्यूरेसी जो होती है वो प्रयुक्त उपकरनों की गुनवत्ता पर निर्भर करती है यह सही है या गलत है आपका कुश्चन नमर चार है कि इंडियन स्टेंडर्ड इंस्टिचूट जो है आपका ISI उसके अनुसार 1000-700 mm का जो साइज है वो किस ड्रॉइंग बोर्ड का है आपका ओप्शन में है B0, B1, B2 और B3 कुश्चन नमर पांच है आपका कि ब्लू प्रिंट बनाने के लिए आर्किटेक्ट्स द्वारा निम्ण में से किन ड्रॉइंग टूल का उप्योग किया जाता है ठीक है आपका ओप्शन है ड्रॉइंग पेंसिल, डस्टर्स, इंक पेन और इरेजर्स कुश्चन नमर आपका 6 है समानांतर रेखाओं को तेजी से खीचने के लिए कौन सा उपकरन हम लोग यूज करते हैं आपका ऑप्शन है सेट स्कॉयर, रूलर स्केल, प्रोट्रेक्टर और रोल एनद्रॉप यहां पे सेट स्कॉयर हिंदी में भी सेट ऐस्कॉयर ही बोलेंगे प्रोट्रेक्टर को चांद बोलेंगे रूलर स्केल को फीट जो होता है आप लोग स्केल से जो खीचते हो वो और रोल एन ड्रॉप और यहां पे एक तरीका और आप लोग लगाना आज के टेस्ट में आप लोग बहुत कुछ सिखने वाले हो कि option छाट करके answer कैसे लगाया जाता है मालों यह question exam में आ जागा तो आप क्या करोगे छोर के आओगे नहीं परहा हुआ है फिर भी कोसिस करो जिसको गोलते ना तुक्का लगाना कुछ option छाट सकते हो छाटो कोसिस करो सही होना चाहिए साथ पलस जिसका आएगा समझ लोग आप लोग का यह chapter अच्छा हो गया question number 7 है आपका कि drawing seat का दो लगातार जो size होता है उसका छेत्रफल का अनुपात कितना होता है एक अनुपात 5, एक अनुपात 4, एक अनुपात 2 और एक अनुपात 10 चलो question कहीं साथ से ही time मिलेगा question number 8 है आपका drawing paper में 210 mm गुना 297 mm का अगला आकार क्या होगा जिन लोगों को थोरा सा भी दिक्कत हो आप लोग क्या करना प्लेलिस्ट मिलेगा आपको हिंदी में engineering drawing का revision test 1, 2 और 3 तीनों का तीनों देख लेना guarantee है यहाँ पे 60 प्लस ले आओगे question number 9 है आपका circle drawing के लिए उपयोग किया जाने वाला सबसे आम उपकरन कौन सा है मतलब किस उपकरन से हम लोग सामाने था circle draw करते हैं french curve, mini drafter, divider और compass question number 10 है आपका आयामों की पुनराविर्ती होने पर आयामों को अस्थानांतरित करने के लिए निम्ण में से किन drawing tool का उपयोग किया जाता है मतलब अगर dimension repeat होता है मेरा तो हम लोग बार बार एक ही तरह का dimension अगर हम लोगों को देना होगा तो कौन सा उपकरन का हम लोग यूज करेंगे question number आपका 11 है कि 30 degree, 60 degree, 90 degree और 45 degree, 45 degree, 90 degree sit square वाला जो होता है आपका उसका यूज करके हम लोग कौन सा कौन नहीं बना सकते हैं option है आपका 45 degree, 30 degree, 10 degree और 90 degree question number 12 आपका किनिमन लिखित में से कौन सा grade lead जो होता है वो सबसे ज़्यादा hard होता है 6b, 5h, 6h और 4b कभी कभी option के हिसाब से answer करना होता है जरूरी नहीं है कि जो आप पढ़े हो सबसे hard वही आपसे पूछा जाएगा exam में आपको ये 4 option से पकरना है कि सबसे ज़्यादा hard कौन सा है क्वेस्चन नमर 13 है आपका कि सटिक लमवत रेखा समनांतर रेखा और कोन ये रेखा ये सभी तरह का जो रेखा होता है उसको draw करने के लिए हम लोग कौन सा उप करने यूज कर सकते हैं कभी कभी best option चूज करना होता है क्वेस्चन नमर आपका 14 देखो छोटा धनुस कमपास इससे कितना मिलीमीटर तिर्जया से कम सरकल हम लोग draw कर सकते हैं 25 मिलीमीटर, 30 मिलीमीटर, 35 मिलीमीटर और 40 मिलीमीटर question नमर आपका 15 a0 से एक a5 तक अगर आप जाओगे a0 से लिकरके a5 तक तो आपका आकार जो है वो बढ़ेगा यह सही है या गलत है आपको यह बताना है a क्या है आप समझ गए होगे drawing seat का बात हो रहा है यहाँ पे question नमर 16 drawing seat को drawing board पर sit करने के लिए निम्ड में से किन drawing tool का उपयोग नहीं किया जाता है question नमर 17 question नमर 19 एक अनुपात 10 हजार जो है यह आपका विस्तारक पैमाना है यह सही है या गलत है मैंने इसका trick बताया था दो सेकेंड में बन जाएगा question नमर 20 T square जो होता है आपका वो किस लकरी का बना होता है जैतून, ओक, बेल, सागवान question नमर आपका 21 drawing board के किस भाग पर square के head का सईयोजन किया जाता है batons है, stripes है, ebony है और इन में से कोई नहीं question नमर आपका 22 सामाने तह हम किसी भी angle को मापने के लिए क्या उपयोग करते हैं question ध्यान से समझना सामाने तह किसी भी angle को सिर्फ यहाँ पे angle का बात हो रहा है question नमर आपका 23 निम्न में से कौन सा angle mini drafter के द्वारा बनाया जा सकता है 30 degree, 90 degree, 105 degree और उपयोग्त सभी question नमर आपका 24 ISI के अनुसार T2 square का मानक आकार क्या है 1500 mm, 1000 mm, 700 mm, 500 mm question नमर पचीस compass के किस भाग में pencil की lead लगाने की विवस्था होती है बाईं और गाईं और समझनिया इन में से कोई नहीं question नमर 26 T2, set square, chand, तथा scale का कारे किस drawing उपकरन के द्वारा किया जा सकता है आपका option है drawing board, mini drafter, compass और कोई नहीं यह 7 mistake है T2 से start है आपका question question नमर आपका 27 एक centimeter बराबर होता है किस के चार option है आपके सामने question नमर 28 BIS के द्वारा जो dimension दिया जाता है अपने लोग का engineering drawing में engineering drawing seat पे वो किस में प्रदर्शित किया जाता है millimeter, centimeter, meter या इन में से कोई नहीं question नमर 29 निम्ड में से कौन सा title block में नहीं लिखा जाता है seat number, scale, date, seat का आकार question नमर आपका 30 D0 वाला drawing board का map क्या होता है question नमर 31 title block जो होता है वो drawing seat पर कहां पर बनाया जाता है उपर की और बाई तरफ उपर की और दाई तरफ नीचे की और बाई तरफ नीचे की और दाई तरफ इस वीडियो को आप लोग थोड़ा सा share करना और आपका जो friend कहीं और से पढ़ाई कर रहा है उसको बोलना बनाने के लिए और मिलाना कि उसका ज्यादा नमर आता है या जो आप लोग लोगों का ज्यादा नमर आता है खुद पता चल जाएगा question नमर आपका 32 45 45 और 90 डिगरी वाला जो सेट स्कुयर होता है उसका लंबाई बताना है perpendicular age वाला लंबाई करन वाला नहीं question नमर आपका 33 ड्रॉइंग बोर्ड पर बाई सीरे पर लगी काले रंकी पट्टी को क्या कहते है बैटन्स, स्ट्राइप्स, एवोनी इन में से कोई नहीं यहाँ पर एवोनी है वो mistake है option मैं फिर से बोल देता हूँ option A, बैटन्स है, option B, स्ट्राइप्स है, option C, एवोनी है और D में कोई नहीं थाकि यह मत बोलना आप लोग की mistake था सर question नमर 34 ड्रॉइंग जो होता है उसका shape कैसा होता है question नमर आपका 35, ISI के अनुसार A3 ड्रॉइंग सीट का मान कीतना होता है question आपका 36, 4H, 5H, 6H, 7H, 8H, 9H यह जो है, सो किस group में है ध्यान देना grade नहीं पूछा गया है, आपसे group पूछा गया है question 37, कि नमर में से drawing board D2 का आकार कौन सा है 3-4 second का question है, मैं आपको थोरा सा ज़्यादा time दे रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो थोरा देर से समझते हैं question 38, T2 से कौन सी रेखाय खीची जाती है question नमर आपका 49, मीनी ड्राफ्टर कितना तरह का होता है मैं आप लोगों को बहुत ज़्यादा time दे रहा हूँ कोसिस करना इससे फिकम समय में बनाने का question 40, set square के तीनों कोनों का योग कितना होता है question 41, मीनी ड्राफ्टर किस उपकरन का काम नहीं कर सकता है T2, protector, compass और scale question नमर आपका 42, engineering ड्राइंग में अधिकतर किस पेंसिल का परियोग किया जाता है question नमर आपका 43, pencil को कितने भागों में बाटा गया है ध्यान देना यहाँ पे grade नहीं भाग पूछा है question 44, pencil की लिड किस की बनी होती है काले रंग की, ग्रेफाइट की या दोनों की या इन में से कोई नहीं question नमर आपका 45 है, निमन में से कौन सा सबसे कठोर पेंसिल है 4H, HB, 2B, 9H question नमर आपका 46, pencil जितना कठोर होता है उतना गहरा लिखता है, हलका लिखता है या काला लिखता है या इन में से कोई नहीं question 47, title ब्लोक का माप आपको बताना है लंबाई गुना चौराई में question 48, drawing sheet 594 गुना 841 जो है, इसके बाद कौन सा साइज होता है चलो इससे ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, question नमर उन चास, निम्ण में से सबसे नर्म पेंसिल कौन सी है question नमर आपका 50, 4H, 5H से लेकरके 9H तक की पेंसिल होती है question नमर आपका 50, पेंसिल में H का मतलब क्या होता है question आपका 50, T2 के ब्लेड की लंबाई कितनी होती है drawing board के वरावर, drawing seat के वरावर, mini drafter के वरावर, याइन में से कोई नहीं question नमर आपका 30, पेंसिल में से कौन सा इंगल, set square के द्वारा नहीं बनाया जा सकता है 15 degree, 60 degree, 90 degree, 30 degree, question को समझने का कोशिस करना question नमर आपका 50, चांद का आकार कैसा होता है, उसका सेप बताना है चांद को protector बोलते है question नमर आपका 55 h2 h सथा 3 h ये पेंसिल कैसा होता है question नमर आपका 56, विस्तारक पैमाने के निरूपक भिन को कहा जाता है, x अनुपात 1, 1 अनुपात x, 1 अनुपात 1 question आपका 57, एक किलो मीटर में कितना होगा, 10 मीटर, 100 मीटर, 10 हेक्टो मीटर या इन में से कोई नहीं question आपका 55, एक अनुपात x, एक अनुपात x किस परकार के पैमाने का उदाहरन है, पुर्नाकार पैमाना, विस्तारक पैमाना, लगुकरन पैमाना या इन में से कोई नहीं यह सब का मैंने ट्रिक बताया हुआ है, दो से तीन सेकेंड भी नहीं लगेगा question नमारा आपका 69, किसी पैमाने का निरूपक भी निटी सनुपात, एक हो तो पैमाना कहलाता है question नमारा आपका 60, निम्ण में से कौन सा पैमाना वरी वस्तु को छोटा करने वाला पैमाना कहलाता है question नमारा आपका 61, BIS के द्वारा मुखे तह आकार के अधार पर कितने परकार का पैमाना है question आपका 62, जब वना हुआ ड्रॉइंग साइज वस्तु के आकार के वरावर होता है तो पैमाना क्या कहलाता है question आपका 63, घरी के पार्ट की ड्रॉइंग बनाने के लिए कौन सा पैमाना प्रयुक्त करते हैं question आपका 64, निरुपक भिन में 20 cm की दूरी को 1000 मीटर अगर प्रदर्शित करते हैं तो इसका RF बताना है आपका निरुपक भिन बताना है बतलब 1000 मीटर को अगर हम लोग ड्रॉइंग सीट पे 20 cm के वरावर करते हैं तो बताना है चलो question नमार आपका, यहाँ पर समझ में आ गया होगा question नमार आपका 65, निरुपक भिन का क्या नहीं होता है option के हिसाब से answer देना है most suitable answer question आपका 66, पूर्ण आकार जो पैमाना होता है, उसका RF कितना होता है question आपका 66, पैमाने का निरुपक भिन निम्ण में से किस सुत्र के द्वारा ग्यात किया जाता है चलो काफी टाइम आपको मिल गया, question नमार आर साथ, मेनी ड्राफ्टर के स्केल का कौन कितना डिगरी का होता है? यह total 68 question का मैंने आप लोगों से test लिया है, अगर आप लोग इमानदारी से दिये हो, फेस्बुक पेज, यूटूब से आप लोग लेक्चर देख रहे हो, तो आप लोग फेस्बुक होगा आप लोगों के पास, इसी के description में फेस्बुक पेज का लिंक मिलेगा आप लोगों करेंगे वहाँ पे और आप जैसे ही फेस्बुक खोलोगे तो आपको वहाँ पे notification पता चल जाएगा, ओके आप लोग लाइक कर लेना या follow कर लेना जो आपको मन करें कर लेना, इसका answer में वहाँ पे डाल दूँगा, फेस्बुक पेज पे, और जिसका 60 से ज्यादा नमर आत है, आप लोग intelligent हो, 55 से 60 के बीच में जिसका आ रहा है, मतलब आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, और उससे कम जिसका भी आएगा, तो आप लोग समझाना कि आप लोग को थोरा सा और मेहनत करना परेगा, और अगर किसी को दिक्कत हो, आप लोग प्लेलिस्ट खोलना, एक, दो तीन revision test आप लोग देख लेना, आप लोगों का पूरी तरह से clear हो जाएगा, इसके आगे मैं revision test लाने जा रहा हुग आप लोगों का geometric figure का, ठीक है, तो दो से तीन lecture में मैं आपको geometric figure अच्छे से रिभाइद करवा दूगा, और फिर उसी तरह से जो हस्वापका, इसी तरह का test आजाएगा, जिसमें एक ही test में पूरा का पूरा geometric figure आप लोगों का complete हो जाएगा, तो आप लोग वस चैनल को subscribe करके regular follow किया करो, जब तक आप लोगों का ALP या technician में selection नहीं हो जाता है, कम से कम तब तक, ठीक है, चलो, मिलते है next lecture में, आप लोग facebook page में बता दूगा community time में, या कहीं भी telegram group में कहीं भी बता दूगा, और आप लोग like कर लेना, आप लोगों को खुद पता चल जाएगा, और आप लोग comment करना कि किसका कितना number आ रहा है, चलो, bye, thank you.